अस्सलाम वालेकुम students, I am your instructor Waheed Ahmad. उम्मीद है खैरियत से होंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने EXERCISE 2.2 कंप्लीट की थी। आज हम नया टॉपिक रेडिकल का स्टार्ट करेंगे और EXERCISE 2.3 करेंगे। इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट, इसके इंपॉर्टेंट है, बड़े तवज्जो से देखने आपने। वीडियो को देखने से पहले इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, तमाम स्टूडेंट देखें और इसको समझें। तभी हम क्वेश्चन, अभी हम इसकी सबसे पहले रेडिकल की डेफिनेशन और प्रॉपर्टीज़ देखते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। जी नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास radicals and radicands. What is radical and what is radicand, ये क्या है इनको हम देखते हैं। एक अभी हम देखते हैं एक, एक एक्सप्रेशन देखें, हमारे पास है ए अंडर रूट यहाँ एन है। अब इसको देखें, इसमें ये जो साइन है इसको हम रेडिकल कहते हैं, इस साइन को रेडिकल। और उसके बाद इसके अंदर जो वैल्यू रेडिकल के इंटरनल साइड पे जो वैल्यू होगी, यानी ये रियल एक नंबर होगा, इसको हम कहेंगे ये रेडिकेंड है। वो रेडिकल, ये रेडिकेंड्स, और ये एन जो है एन शो करेगा इंडेक्स को। ये है हमारे पास रेडिकल्स और रेडिकेंड्स। इस साइन को हम रेडिकल कहेंगे और the real number inside the radical, किसी भी रेडिकल के अंदर जो भी एक रियल नंबर होगा उसे हम क्या कहेंगे, ये रेडिकेंड्स। और ये एन जो है ये इंडेक्स है इसका, इसका index 2 3 4 up to so on कुछ भी हो सकता है। एन की वैल्यू आप 2 से स्टार्ट करेंगे, हमेशा ये 2 से स्टार्ट होगी। जी नेक्स्ट है इसमें, ये तो कॉन्सेप्ट था हमारे पास रेडिकल्स एंड रेडिकेंड्स का। इसमें एक नेक्स्ट हेडिंग आती है, डिफरेंस बताना है हमारे पास रेडिकल एंड पावर। इसकी प्रॉपर अगर हम हेडिंग देखें तो वो है हमारे पास radical form and exponential form, power भी कहते हैं या इसे एक्सपोनेंशियल फॉर्म भी कहते हैं। जी इसमें क्या होगा, रेडिकल को पावर में लेके जाना या एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लेके जाना, या एक्सपोनेंशियल फॉर्म में अगर एक्सप्रेशन है तो उसको आपने रेडिकल में कैसे लेके जाना देखेंगे। अब इसी को देख लें, a under root index N, इसको हम कहते हैं, यह है हमारे पास रेडिकल फॉर्म।
अगर आपने इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में चेंज करना है तो क्या करेंगे, इस रेडिकल को पावर में लेके जाएंगे, a raise to power one over n, इस तरह होगा। हमेशा जो भी इंडेक्स होगा वो नीचे आएगा, वन के ओवर में आ जाएगा। उस सूरत में जब यहाँ हमारे पास सिंपल ए है, यानी ए की कोई पावर मौजूद नहीं है। अगर हम हमें सपोज कोई नंबर इधर है, एक वैल्यू लिखते हैं five raise to power three under root index है इसका फोर, ये एक हमारे पास वैल्यू है। इसको हमने क्या करना है, इस वक्त ये रेडिकल की फॉर्म में हमने इसको चेंज करना है एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, तो ये कैसे होंगी, अब ये होगा फाइव रेज टू पावर, अब ये थ्री इसकी पावर है तो पावर ऊपर चली जाएगी, इंडेक्स वही नीचे ही आएगा, फोर, फोर नीचे आ जाएगा। ये हमारे पास से बन जाएगी एक्सपोनेंशियल फॉर्म। इसको हम कहेंगे ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म है और इसको हम कहेंगे कि ये रेडिकल फॉर्म है। और ये भी हमारे पास कौन सी फॉर्म है, एक्सपोनेंशियल, और ये आपस में रेडिकल फॉर्म। उम्मीद है ये बात समझ आ गई है। अभी हमने जो करना है क्वेश्चन वो ये है, EXERCISE 2.1 का फर्स्ट क्वेश्चन ही आई थिंक यही है कि हमने रेडिकल को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लेके जाना है और एक्सपोनेंशियल को रेडिकल में लेके जाना है। तो अभी हम उन क्वेश्चंस को देखते हैं, उसके बाद नेक्स्ट इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़, पहले प्रॉपर्टीज़ ही डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम एक ही दफ़ा एक्सरसाइज पे चले जाएंगे। जी नेक्स्ट है हमारे पास प्रॉपर्टीज़ ऑफ रेडिकल्स। रेडिकल्स की प्रॉपर्टीज़ हैं वो हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है हमारे पास A B whole under root index N. अब देखें दो रियल नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं और इंडेक्स इनका एन है, तो हम इसको लिख सकते हैं ए जो रियल नंबर है इसको हम अलग कर देंगे इंटू बी जो है हम इनको अलग कर सकते हैं, यानी इस तरह हम इसको सेपरेट करके मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिख सकते हैं।
ये थी हमारी मल्टीप्लिकेशन के अंदर प्रॉपर्टी। नेक्स्ट है डिवीजन के अंदर अगर हो a over b whole under root index n है तो हम इसे लिख सकते हैं a under root index n over b under root index n, इस तरह ये लिखा जा सकता है। ये दो हमारे पास हो गई प्रॉपर्टी। नेक्स्ट है हमारे पास इसमें एक प्रॉपर्टी इसमें और डिस्कस करते हैं, वो प्रॉपर्टी ये है हमारे पास जी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हमारे पास a raise to power n whole raise to power n. ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, आ, ये मोस्टली जो है ये हमारे यूज़ हो गया, आगे इम्पॉर्टेंट है ये। है क्या, अगर किसी भी रियल नंबर की पावर और इंडेक्स अगर आपस में बराबर हो जाए तो वो हमेशा कैंसिल आउट हो जाएंगे और आंसर जो है एक रियल नंबर ही आ जाएगा, वो ही वाला ए बाहर आ जाएगा। जैसे ही रेडिकल और पावर बराबर होंगी तो वो रियल नंबर जो है वो बाहर आ जाएगा। ये रेडिकल की बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी मोस्टली यूज़ होती है। एक इसमें और देख लें, अगर हमारे पास ए अंडर रूट सिंपल ये लिखा हुआ है, इसका इंडेक्स उसने शो नहीं किया, तो हमेशा याद रखना है जिसका इंडेक्स शो ना करे उसका इंडेक्स जो है वो टू होता है। ये बात आपने माइंड में रखनी है। तीन चार चीज़ें इनको आप याद रखेंगे इंशाल्लाह कोई मसला नहीं आएगा। तो बाकी फिर साथ साथ जैसे जैसे हम इसको आगे एक्सप्लेन नई नई चीज़ें देखते जाएंगे उसी के अकॉर्डिंग इसको एक्सप्लेन करते चले जाएंगे। तो अभी हम इसका क्वेश्चन वन जो है EXERCISE 2.3 वो देखते हैं और इसे सॉल्व करते हैं। जी क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें उसने पूछा है write each radical expression in exponential notation. Her radical expression को एक्सपोनेंशियल में लेके जाना है and each exponential expression in radical notation, यानी रेडिकल को आपने एक्सपोनेंशियल बनाना है और एक्सपोनेंशियल को रेडिकल बनाना है। डू नॉट सिंप्लीफाई, सिर्फ आपने इसको कन्वर्ट करना है, सिंप्लीफाई नहीं करना। तो क्वेश्चन वन पार्ट वन है हमारे पास, minus sixty four whole under root index three. अब देखें माइनस सिक्सटी फोर है, हमने कुछ भी नहीं करना, सिर्फ इस रेडिकल को पावर में लेके जाना, तो ये हो जाएगा minus sixty four whole raise to power. अब इसकी पावर कुछ नहीं है, सिर्फ इंडेक्स है, तो ये वन के ओवर में आ जाएगा, वन बाय थ्री, ये इसका आंसर आ जाएगा। उसने सिंप्लीफाई करने को हमें नहीं कहा तो हम इसे नहीं करेंगे। सेकंड है two raise to power three over five, तो ये क्या बनेगा, अब ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म है, इसको रेडिकल की फॉर्म में लेके जाना है। अब देखिए टू रेज टू पावर, मैंने कहा था जो ऊपर वाला नंबर ये पावर है, तो वो इस नंबर की पावर है, two raise to power three हो जाएगा, ये फाइव इसका इंडेक्स है, तो ये इंडेक्स फाइव, ये रेडिकल के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। इसके बाद नेक्स्ट है थ्री Minus seven whole raise to power one by three, तो इसको देख लें, ये माइनस सेवन, तो ये हो जाएगा माइनस सेवन, इसकी पावर में वन ही है, वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। होल इंडेक्स, इंडेक्स इसका थ्री है तो ये इधर थ्री आ जाएगा। बस ये ख्याल रखना, ये इसके अंदर आपका इंडेक्स आना चाहिए, बाहर नहीं आएगा। जैसे वो बाहर जाएगा वो होल नंबर कंसीडर होगा, वो इंडेक्स कंसीडर नहीं होगा। ये आपने पॉइंट माइंड में रखना है। पार्ट फोर है इसका, y raise to power minus two by three, तो अब इसको हमने चेंज करना है, y raise to power minus two और अंडर रूट और ये इंडेक्स हो जाएगा इसका थ्री। इस तरह हम इसको चेंज करेंगे। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन, आसान था, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, इजीली ये सॉल्व हो जाना। क्वेश्चन टू है, tell whether the following statements are true और फॉल्स। अब क्वेश्चन टू में हमने ये बताना है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। तो क्वेश्चन टू साथ ही देख लेते हैं इसके। क्वेश्चन टू पार्ट इसका वन, ट्रू और फॉल्स बताने। Five whole raise to power one by five is equal to under root five. अब इसमें देखें रेडिकल को पावर में चेंज कर लें या पावर को आप रेडिकल में चेंज कर लें तो हमें अंदाज़ा इसका हो जाएगा। अब इसको देख लें, इसके रेडिकल को हम, एक्सपोनेंशियल को हम रेडिकल में चेंज करते हैं, फाइव अंडर रूट और ये ओवर में फाइव इसका इंडेक्स है, ये इंडेक्स आ जाएगा और ये अंडर रूट फाइव। यहाँ देखें इसका इंडेक्स हमारे पास फाइव है, इसका इंडेक्स नहीं है, जिसका नहीं होता उसका मैंने बता दिया वो टू होता है। अब इनके देखें इंडेक्स बराबर नहीं है, अगर इंडेक्स बराबर नहीं है तो ये फिर ट्रू भी नहीं है, तो हम कहेंगे कि ये फॉल्स है। ये था हमारे पास क्वेश्चन टू का पार्ट वन, आसान है इसमें। नेक्स्ट part 2 है, part 2 देखें, part 2 में two raise to power two by three is equal to four under root index three. अब इस रेडिकल को पावर में चेंज कर दें या इस एक्सपोनेंशियल को आप रेडिकल में चेंज करें, two raise to power two under root index three is equal to इधर थ्री अंडर रूट इंडेक्स में है ये और ये फोर आ जाए। अब देखें टू स्क्वायर क्या होता है, ये फोर होता है हमारे पास under root index three is equal to इधर भी four under root index three. अब ये देखें दोनों आपस में बराबर हो चुके हैं, इंडेक्स बराबर, इनके इंटरनल रियल नंबर भी बराबर, तो ये हो जाएगा हमारे पास ट्रू।
इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास part three, part three under root forty nine is equal to under root seven. अब देखिए फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट जो है वो हमारे पास सेवन होता है, seven is equal to under root seven. अब ये देखिए ये सेवन है, ये सेवन अंडर रूट है, ये कभी भी आपस में बराबर नहीं हो सकते, तो हम इसको कहेंगे कि ये फॉल्स है। ये पार्ट थ्री हो गया हमारे पास, लास्ट इसका एक पार्ट रह गया, अभी हम उसको देखते हैं। पार्ट फोर है इसका, पार्ट फोर है x raise to power twenty seven whole under root index three is equal to x raise to power three. अब हम इसे क्या करेंगे, रेडिकल को पावर में चेंज करेंगे, तो ये हो जाएगा x raise to power twenty seven whole raise to power one by three, ऐसे भी लिख सकते थे। और जैसे मैंने पहले बताया था कि हम अगर कोई पावर है तो पावर ऊपर लिखेंगे, इंडेक्स नीचे लिखेंगे, x raise to power twenty seven by three, ऐसे भी हम इसे लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा x raise to power three. अब इसे हम डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा x raise to power nine is equal to x raise to power three. अब ये देखें हमारे पास इनकी पावर्स आपस में बराबर नहीं है, जब पावर बराबर नहीं है तो हम कह सकते हैं कि ये फॉल्स है, ये ट्रू भी नहीं है। ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू। आसान क्वेश्चन था, मुश्किल नहीं है, सिर्फ हमने यही बताना है ट्रू है या फॉल्स। क्वेश्चन वन भी एम सी क्यूज़ है, क्वेश्चन टू भी एम सी क्यूज़ है। अब इसका क्वेश्चन थ्री जो है इसमें इसने कहा simplify the following radical expressions, in radical expression को सिंप्लीफाई करना है। तो अभी हम इनको सिंप्लीफाई करती हैं। ये हमारे पास जो है इसका एक long portion, sorry short question बन सकता है, इसमें दो नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है। आसान है, मुश्किल नहीं है, इजीली ये सॉल्व हो जाना। जी क्वेश्चन है हमारे पास minus one twenty five under root index three. एक तो इसे आप पावर एक्सपोनेंशियल में चेंज कर दें, minus one twenty five whole raise to power one by three, हम करें इसे सिंप्लीफाई।
अब 125 के आप ज़रा इसको फैक्टराइज करेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, 125 की फैक्टराइजेशन। आप इसको इधर नहीं, इसके सामने, क्योंकि हमने पेज के सामने वर्किंग करनी है तो आप इसके सामने वर्किंग करेंगे। 125, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव वन ज़ा फाइव। तो ये देखें five raise to power one two three, तो ये बनेगा हमारे पास minus five raise to power three whole raise to power one by three. तो पावर पावर से क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई होगी। जब भी ब्रैकेट का साइन लगा होगा तो हमेशा पावर फिर मल्टीप्लाई हो जाएंगी। Minus five whole raise to power three into one by three. अब थ्री से ये three cancel, minus five raise to power one minus five ही होता है। ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। ये एक आसान सा छोटा सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है हमारे पास thirty two under root index four, ये पार्ट वन था, ये part 2 है, thirty two under root index four. अब थर्टी टू को भी उसी तरह फैक्टराइज करें, ये हो जाएगा thirty two under root index, sorry इसको फैक्टराइज करें, टू वन ज़ा टू, ये ट्वेल्व टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर एंड टू वन ज़ा टू। अब देखिए इंडेक्स फोर है हमारे पास, तो इधर से भी आप फोर के पेयर बनाने हैं, ये वन टू थ्री फोर, तो ये हो जाएगा हमारे पास two raise to power four multiply, और एक टू बच गया, ये सिंपल इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा अंडर रूट इंडेक्स फोर। अब यहाँ ज़रा तवज्जो से देखना, अब ये पावर और ये इंडेक्स आपस में बराबर हो गया। ये हमने एक लास्ट टाइम प्रॉपर्टी पढ़ी थी, जैसे ये बराबर होंगे तो वो रियल नंबर बाहर चला जाएगा, यानी वही रियल नंबर आंसर आ जाएगा। अब ये पावर और इंडेक्स आपस में बराबर है तो ये टू बाहर आ जाएगा। अब ये जो है ये रेडिकल के अंदर ही रहेगा, टू और इंडेक्स ये फोर ही आ जाएगा, ये इसका आंसर बनेगा। ये part 2 हो गया इसका, आसान था, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, इजीली हो जाना। नेक्स्ट है हमारे पास पार्ट थ्री, three over thirty two under root index five. अब इस पे सबसे पहले तो प्रॉपर्टी लगाए डिवीजन वाली, हम इनको सेपरेट कर सकते हैं। थ्री अंडर रूट इंडेक्स फाइव अलग हो जाएगा और मैं thirty two under root index five अलग हो जाएगा।
अब ऊपर देखें, ऊपर थ्री के साथ अंडर रूट फाइव है, इसको हम सॉल्व नहीं कर सकते, नीचे सोल्यूशन पॉसिबल है। और थर्टी टू की फैक्टराइजेशन ये है हमारे पास, one two three four five, two raise to power five बनेगा, इंडेक्स भी हमारे पास फाइव है, तो इस सारे को हम कंबाइन कर दें, यही फैक्टराइजेशन यूज़ हो जाएगी। ये हो जाएगा under root five index under root three index five over, ये हो जाएगा two raise to power five under root index five. अभी देखिए रेडिकल और पावर आपस में बराबर है, तो सिंपल इसका टू आंसर ये बाहर चला जाएगा। तो लिखेंगे कैसे, ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री इंडेक्स इसका फाइव ओवर में आ जाएगा हमारे पास टू, ये इसका आंसर। ये रेडिकल और पावर बराबर, ये टू बाहर आए। ये देखें वही प्रॉपर्टी जो है वही यूज़ होती चली जा रही। ये पार्ट थ्री हो गया इसका, एक पार्ट इसका लास्ट आसान ही है, इसको हम देखते हैं, वो भी इसी तरह इजीली हो जाना। जी पार्ट फोर है, minus eight over twenty seven under root index three. अब ये क्या होगा, अब देख लें, इसमें एट को फैक्टराइज कर दें, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर एंड टू वन ज़ा टू। अब इधर इंडेक्स भी थ्री है, वन टू थ्री, ये भी हमारे पास थ्री आ रहे हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं two raise to power three. ऊपर रेडिकल अलग कर दें, साथ प्रॉपर्टी भी यूज़ कर दें, और नीचे जो है ट्वेंटी सेवन को फैक्टराइज कर लें, ये बनेगा थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये बनेगा हमारे पास three raise to power three और अंडर रूट इंडेक्स थ्री। अब ये माइनस हमने ऊपर लिख दिया, नीचे हमने नहीं लिखा, तो ये माइनस किसी एक के साथ जाना था, या ऊपर लिख सकते थे या नीचे लिख सकते थे, तो इसलिए हमने ऊपर शो कर दिया, अब नीचे लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए ऊपर इंडेक्स और पावर बराबर है, माइनस टू बाहर आ जाएगा, नीचे भी इंडेक्स और पावर बराबर है तो ये थ्री बाहर आ जाएगा, ये इसका आंसर बन जाएगा। ये थे छोटे छोटे क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन टाइप थे। एक्सरसाइज कंप्लीट होगी, एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख लिया, शॉर्ट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भी देख लिया, और इसकी प्रॉपर्टीज़ जितनी भी थी और डेफिनेशन रेडिकल रेडिकेंड ये क्या चीज़ है, इंडेक्स क्या है, ये सारी हमने डिस्कस कर ली। इसको देखें करें, बार बार करें, कोई होगा इशू तो हम इसको साथ साथ डिस्कस करते चले जाएंगे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।